पुतिन ने भारत की विदेश नीति की बेइंतहा प्रशंसा की है। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी की बहुत अधिक प्रशंसा की है। उन्होंने भारत के विकास को बहुत अधिक सराहा है। पूरा मैटर किया है। अभी दो दिन पहले ही यूएई के जो विदेश एक डिप्टी मिनिस्टर हैं उन्होंने भारत की विदेश नीति की बड़ी प्रशंसा करी है और कहा है कि किस तरीके से भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जी जो हैं वो भारत के जो जियोपॉलिटिकल टर्मोइल के बीच में जिस तरीके से वर्ल्ड फोरम पर वो भारत की विदेश नीति को शेप दे रहे हैं, भारत को स्थान दिलाया है, वो निश्चित रूप से सराहनीय है, प्रशंसनीय है। और अब वर्ल्ड डिस्कशन क्लब में, वर्ल्ड डिस्कशन क्लब एक्चुअल में एक थिंक टैंक है और ये जो थिंक टैंक है वो मास्को बेस्ड है और इस पर रशियन इन्फ्लुएंस माना जाता है। और इसी वर्ल्ड डिस्कशन फोरम पर जो है पुतिन ने भारत की प्रशंसा करते हुए कहा है कि भारत जो है भविष्य में जो है वो भारत का है, भारत का भविष्य बहुत ही उज्जवल है। और जिस प्रकार से भारत ने ब्रिटेन के उपनिवेश से, कॉलोनी से स्वतंत्रता प्राप्त की और फिर एक लंबी जो उन्नति की है, वो निश्चित रूप से एक बहुत बड़ा जो है ट्रिमेंडस मार्क है जो भारत ने अचीव किया है। तो बहुत बड़ी उपलब्धि है भारत के लिए कि आज भारत की जो विदेश नीति की प्रशंसा चाहे वो खाड़ी के देश हों वो कर रहे हैं, उसी तरफ दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पुतिन कर रहे हैं। और भारत ने जो एक इंगेजमेंट की, मल्टी इंगेजमेंट की जो पॉलिसी अडॉप्ट की है, वो मल्टी इंगेजमेंट एक्चुअल में भारत के लिए एक बहुत फ्रूटफुल साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस प्रकार से भारत को सराहा जा रहा है, क्या पूरा पुतिन ने कहा है, हम पूरे पॉइंट्स को बताते हैं आपको। पुतिन ने कहा है कि भविष्य भारत का है, फ्यूचर जो है वो इंडिया का है। दूसरा, पुतिन ने कहा कि भारत ने उपनिवेश एक ब्रिटेन का था और उसके बाद से भारत ने एक लंबी उन्नति की है, प्रोग्रेस की है और ये जो प्रोग्रेस है भारत की उपनिवेश से आधुनिक राज बनने की, वो ट्रीमेंडस है। उन्होंने ट्रीमेंडस वर्ड का प्रयोग किया है। ट्रीमेंडस एक्चुअल में कहते हैं जब बहुत बड़ी उन्नति कोई किसी क्षेत्र में होती है तो उसके लिए ट्रीमेंडस का वर्ड यूज़ किया जाता है और पुतिन ने ट्रीमेंडस भारत के लिए यूज़ किया है कि भारत की जो प्रगति है वो ट्रीमेंडस रही है। और इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि भारत ने जिस तरीके से डेवलपमेंट को किया और 1.5 बिलियन भारत की जो आबादी है और उनके लिए जिस तरीके से भारत ने विकास के मार्ग को तय किया, और फिर इस सारे विकास में उन्होंने एक चीज़ ये और बहुत ही इंपॉर्टेंट कही है कि भारत का ये जो विकास रहा है इसमें उसने नैतिक आदर्शों को भी रखा है, मेक इन इंडिया की उन्होंने प्रशंसा करी है और कुल मिलाकर कहा है कि फ्यूचर जो है वो इंडिया का है। तो ये एक बहुत बड़ा रिमार्क है भारत की विदेश नीति के पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि पीएम मोदी जो हैं उनके नेतृत्व में कुछ कुछ वर्षों में भारत ने जो है जिस तरीके से एक लीडरशिप उभर करके आई है, उसने ये साबित किया है कि भारत एक स्वतंत्र विदेश नीति का संचालन कर सकता है, इंडिपेंडेंट भारत की जो है विदेश नीति हो सकती है और भारत ने उसको पॉलिसी को जो इंडिपेंडेंट पॉलिसी अपनाई है उसको भारत ने साबित करके दिखाया है। और किस तरीके से उनका टोटल जो रेफरेंस था वो यूक्रेन वार में जिस तरीके से भारत के ऊपर पश्चिमी देशों का दबाव आ रहा है कि वो पश्चिमी देशों के साथ खड़ा हो, रशिया के खिलाफ भारत अपनी जो है आवाज़ को बुलंद करे। भारत ने बड़ी इंडिपेंडेंट तरीके से अपनी यूक्रेन वार में अपनी विदेश नीति को रखा है, जहां भारत ने वार के खिलाफ रूस के राष्ट्रपति के सम्मुख जो अभी हाल ही में समरकंद समिट हुआ था, वहां पर उन्होंने कहा था कि यह युद्ध का युग नहीं है, लड़ाई का ज़माना नहीं है। और उसी के साथ साथ भारत ने रूस की आलोचना भी नहीं की है और यूक्रेन युद्ध का विरोध भी किया है। तो कुल मिलाकर के भारत ने एक बड़ी ही ग्लोरियस अचीवमेंट अपनी विदेश नीति में किया है। और जब से एस जयशंकर जी ने भारत के लिए जो है मल्टी इंगेजमेंट की जो पॉलिसी को लेकर के आया और उन्होंने कहा कि जो अब नॉन अलाइनमेंट था वो ऑल अलाइनमेंट में कन्वर्ट हो गया है, तो वो निश्चित रूप से सफल होता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर रूसी राष्ट्रपति ने यह भी कहा कि पीएम मोदी जो हैं वो सच्चे देशभक्त हैं, पीएम मोदी सच्चे देशभक्त हैं और जो मेक इन इंडिया है जो उन्होंने भारत के विकास के लिए शुरू किया है, आत्मनिर्भर भारत की दिशा में बढ़ाने के लिए उन्होंने इस काम को किया है, वो नैतिक और आर्थिक दोनों दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अर्थपूर्ण है और भविष्य जो है वो भारत का है। फ्यूचर उन्होंने बार बार कहा कि भारत का है, भारत सबसे बड़ा डेमोक्रेसी है दुनिया का, जिस पर भारत को गर्व हो सकता है। और भारत और रूस के संबंधों पर भी उन्होंने बोलते हुए कहा कि भारत और रूस के संबंध ऐतिहासिक रूप से बहुत ही क्लोज रहे हैं हमारे और रूस के बीच में। यानी उन्होंने कहा कि इंडिया और रूस के बीच में जो है वो डिफेंस पार्टनरशिप रही है और कोई भी ऐसा मुद्दा हम दो देशों के बीच में नहीं है जो दोनों देशों के संबंधों को प्रभावित करता हो। इंडिया और रशिया के बीच में सारे मुद्दे हैं, हमारे बीच में कोई डिफिकल्ट इश्यूज नहीं है और साथ ही साथ हमारे जो व्यापार है उसमें वृद्धि हो रही है। डिफेंस अलाइंस हम पहले से हैं, व्यापार हमारा बढ़ रहा है और व्यापार में जो है प्रोग्रेस दिख रही है, इंक्रीज आ रहा है। और एससीओ समिट जो कि समरकंद में हुई थी, तब भारत ने यूरिया की सप्लाई बढ़ाने के लिए रूस से कहा था और उसके बाद भारत में यूरिया की जो है सप्लाई जो है रूस ने बढ़ाई और ये 7.6 टाइम जो है इंक्रीज कर गया है। और ये यूरिया भारत की एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इसको भी उन्होंने जो है पॉइंट आउट किया। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमारा जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट या ट्रेड है वो भी जो है भारत के साथ बढ़ा है और वो लगभग टू टाइम हो गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं और भारत दबाव में नहीं आया है, सबसे बड़ी बात यह है। और इसके लिए उन्होंने पूरा पूरा श्रेय पीएम मोदी जी को दिया है, उनकी स्वतंत्र विदेश नीति संचालन करने की जो उनकी क्षमता है उसको माना है और भारतीय लोगों के लिए उन्होंने एक आइस ब्रेकर की तरह कार्य किया है मोदी जी ने, ऐसा उन्होंने कहा है। तो कुल मिलाकर के ये भारत के लिए बहुत ही एक ग्लोरियस टाइम पीरियड चल रहा है विदेश नीति के पॉइंट ऑफ व्यू से। हालांकि इसकी अपनी चुनौतियां हैं जिसको अस्वीकार नहीं किया जा सकता है। अमेरिकन और वेस्टर्न कंट्रीज का भारत के ऊपर प्रेशर है और उसी प्रेशर को बिल्डअप करने के लिए पिछले कुछ समय से जिस तरीके से अमेरिका और पश्चिमी देशों ने पाकिस्तान के अपीजमेंट की नीति को अपनाया है, चाहे वो फिर एफ फिफ्टीन का अपग्रेडेशन हो, या कश्मीर के विषय पर जिस तरीके से जर्मनी और का स्टेटमेंट आया, या अमेरिका के जो राजदूत हैं पाकिस्तान में उनका जम्मू कश्मीर के लिए जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके लिए आज़ाद कश्मीर शब्द का प्रयोग करना रहा हो, तो कुल मिलाकर के इस तरीके के एक प्रेशर भारत पर बनाने का प्रयास पश्चिमी देशों ने किया, लेकिन भारत अपनी स्वतंत्र विदेश नीति के संचालन में सफल रहा है और अपनी बात विश्व से मनवाने में सफल रहा है, जिसकी पुष्टि पुतिन के स्टेटमेंट से भी होती है। Thank you so much.